Hello everyone, welcome to my channel HiFiEducator. So student, आज हम बात करने वाले हैं Horticulture के मोस्ट इंपॉर्टेंट Question के बारे में। सो गाइस, पहला Question आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि वाटरमेलन की सीडलेस को कहते हैं। तो वाटरमेलन की एक सीडलेस वेराइटी होती है, उसे कहते क्या है? उसे कहते हैं ट्राइप्लोइड। क्या कहते हैं? ट्राइप्लोइड कहते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि टमाटर टोमेटो फ्रूट को बोरर इंसेक्ट से बचाने के लिए किस ट्रैप क्रॉप का प्रयोग करते हैं? तो उस ट्रैप क्रॉप का यूज नाम है मेरीगोल्ड। अब ट्रैप क्रॉप होता क्या है? जैसे कि मान लीजिए ये टमाटर का प्लांट इस खाने में हमने बोया है, ये खाने में हमने इधर भी टमाटर इधर भी टमाटर बोया है, बीच में हम मेरीगोल्ड लगा देते हैं। तो क्या होता है, या तो किनारे पर लगा देते हैं, किनारे पर ज़्यादा फायदा होता है। तो क्या होता है कि बीच में हमारा टमाटर है और इसके चारों तरफ मेरीगोल्ड लगा दिए, तो मेरीगोल्ड का जो फूल होता है बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। तो इंसेक्ट जो भी इंसेक्ट जो भी उड़ के आएगा, जो भी इंसेक्ट उड़ के आएगा वो आके इस प्लांट के चारों तरफ अंडा, बच्चा, नीफ, एडल्ट और चाहे जो भी रहेगा, लार्वा, कैटरपिलर जो भी रहेगा वो देगा। वो ये समझ के देगा कि ये खाने वाला प्लांट है, अट्रैक्टिव होके दे देगा। तो बीज का जो हमारा टमाटर का प्लांट है वो तो सेफली बचा रहेगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि ये समझिए कि एक ऐसा कंट्रोल है जिससे आप अपने प्लांट को भी सुरक्षित कर सकते हैं बिना केमिकल छिड़के। तो वही पूछ रहा है कि टोमेटो फ्रूट को बोरर इंसेक्ट से बचाने के लिए किस ट्रैप क्रॉप का यूज करते हैं, तो वो होता है मेरीगोल्ड। अब आप जान चुके हैं। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि येलो कलर प्याज में किस पिगमेंट के वजह से होता है। तो आपको बता दूं, जो भी प्लांट्स होते हैं या तो जो भी फ्रूट होते हैं या वेजिटेबल होते हैं उसमें कलर होते हैं। जैसे कि अगर कोई भी वेजिटेबल उठाते हैं तो उसमें हर कलर का ग्रीन होता है, कोई येलो होता है, कोई रेड होता है, तो पिगमेंट्स के कारण होते हैं। वो क्या होता है? पिगमेंट्स के कारण होता है। तो वही पूछ रहा है कि प्याज में किस पिगमेंट्स के कारण येलो कलर होता है, तो क्वेरेसेटिन के कारण क्या होता है, प्याज में लाल रंग होता है, अरे सॉरी येलो रंग होता है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में आपसे बहुत ही अच्छा Question पूछा जाता है। पूछा जाता है कि कृष्णा एंड कंचन वेराइटी है तो ओनोला की। अब ओनोला भी कहते हैं और इसे अगर इसकी मीनिंग्स जानेंगे तो आंवला कहते हैं। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पोमग्रेनेट का एडिबल पार्ट है, मतलब खाने योग्य भाग है। तो पोमग्रेनेट का खाने योग्य जो भाग होता है वो होता है एरिल। क्या होता है? एरिल। नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि प्याज की खरीफ वेराइटी है, तो क्या प्याज की जो खरीफ वेराइटी है वो एग्री फाउंड डार्क रेड है।
चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि वनस्पतिक रूप से पाइन एप्पल है, तो वनस्पति रूप से पाइन एप्पल है सोरोसिस फ्रूट। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए हैं। नेक्स्ट Question में पूछा जाता है कि आयरन की अधिकता पाई जाती है, तो आयरन की जो अधिकता पाई जाती है स्पाइनिच में पाई जाती है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Question. सो गाइस अगर चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। तो Question पूछा जाता है कि पपाया में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, तो पपाया के जो फ्रूट होते हैं उसमें जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है वो विटामिन ए पाया जाता है। क्या पाया जाता है? Vitamin A. So guys next question पे पूछा जाता है कि भारत में सबसे ज़्यादा किस फल के उत्पादन होता है, तो भारत में बनाना फल जो होता है उसका उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए हैं। नेक्स्ट Question में आपसे बहुत ही अच्छा Question पूछा जाता है कि पूसा मुक्ता पत्ता गोभी की रेजिस्टेंस इंप्रूव्ड वेराइटी है, तो किसकी है? पूसा मुक्ता किसकी रेजिस्टेंट वेराइटी है? तो वो है वो है ब्लैक रोट की। क्या? ब्लैक रोट की रेजिस्टेंट वेराइटी, मतलब उसमें ब्लैक रोट रोग नहीं लगेगा। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि एंटी स्टेरिलिटी विटामिन है, तो एंटी स्टेरिलिटी विटामिन जो होता है वो विटामिन ई होता है। नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में बहुत ही अच्छा Question पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है कि international institute of horticulture is, मतलब इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ Horticulture कहाँ पे है, तो ये कहाँ पे स्थित है? ब्राज़ील में स्थित है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में पूछा जाता है कि बताइए कि सबसे ज़्यादा वेजिटेबल उत्पादन करने वाला देश है, तो पहला जो है वो चाइना है और सेकंड है इंडिया। 2012 में सबसे पहले इंडिया था, फिर चाइना था, लेकिन अब चाइना आगे हो गया है और इंडिया दूसरे नंबर पे हो गया है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में पूछा जाता है कि फादर ऑफ सिस्टमेटिक पोमोलॉजी, तो पोमोलॉजी के फादर कौन है? तो डेकेंडोल जो हैं वो फादर हैं। नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि नेशनल Horticulture बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो नेशनल Horticulture बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किस फल को मिरेकल फ्रूट ऑफ चाइना कहते हैं, तो किस फ्रूट को कहते हैं? कीवी फ्रूट को कहते हैं। मार्केट में आते हैं चालीस से पैंतालीस रुपये। अब कोरोना की वजह से जो बेचने वाले होते हैं वो देखो सरकार नहीं महंगा कर रही है, वो लोग भी महंगा कर दिए हैं, वो डेढ़ सौ को एक दे रहे हैं, जबकि उतना ही दाम है, चालीस पचास रुपये आता, कितने का है, पच्चीस रुपये बीस रुपये का आता है, लेकिन मार्केट में, हमारे मार्केट में बेचा उसे जाता है चालीस से पचास। अब डेढ़ सौ में अपने मन का बेचना है बेचो, बाद में सरकार के ऊपर भी दोष देना है ना, तो ये होता है हर चीज़। चलिए गाइस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि आयरन की कमी से पत्तियों से में प्रभाव, आयरन की कमी से जो पत्तियों में प्रभाव होती है वो ये हो जाता है कि येलोइंग ऑफ न्यू लिप्स, नया जो पत्तियां निकलती हैं वो येलोइंग हो जाता है, मतलब येलो कलर का हो जाता है। नेक्स्ट Question पे चलते हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि लीफ स्क्रोचिंग मैंगो में होता है, मैंगो में एक लीफ स्क्रोचिंग रोग होता है, वो किसके कारण होता है? वो होता है क्लोराइड टॉक्सिटी के वजह से होता है। चलेगा इस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। पूछा जाता है कि आप बताइए कि विश्व में सबसे ज़्यादा खेती की जाने वाली फल, तो वो होता है फल जैक फ्रूट है, जो कि सबसे ज़्यादा पैदा किया जाता है। सो गाइस नेक्स्ट Question है आपका कि विविपेरियस सीड है, तो विविपेरियस सीड जो होता है वो जैक फ्रूट है। अब विविपेरियस होता क्या है? विविपेरियस ऐसा सीड होता है जैसे कि ये कटहल है, ऐसा सीड है, इसे मिट्टी की आवश्यकता नहीं है, अगर इसे मिट्टी नहीं भी मिलेगी तो भी इसमें से प्लांट ग्रो कर जाएंगे, मतलब कि प्लांट उसमें से निकल जाएंगे, अंकुरण हो जाएगा और ग्रोथिंग होने लगेगा, पेड़ बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ होना जब स्टार्ट हो जाता है तो उसे कहा जाता है विविपरियस, या विवि क्या कहा जाता है उसे, विविपरियस सीड कहा जाता है। चलिएगा इस नेक्स्ट Question पे चलते हैं। पूछा जाता है आपसे कि बताइए कि बनाना का सबसे खतरनाक रोग, तो बनाना में एक खतरनाक रोग लगता है, बंची टॉप का रोग लगता है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए हैं। नेक्स्ट Question में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि संता रोजा पॉपुलर वेराइटी है किसका है, प्लम की। अब प्लम मीन्स क्या होता है ये आप सर्च करिए, वैसे बता दे रहा हूँ बेर होता है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि फल में मीठापन किसकी वजह से होता है, तो फल में जो मीठापन आता है वो फ्रुक्टोज के वजह से होता है। नेक्स्ट Question आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि Pusa early dwarf improved variety है तो किसकी है, स्ट्रॉबेरी की। क्या है, स्ट्रॉबेरी की है। सो गाइस नेक्स्ट Question पे आ गए। नेक्स्ट Question और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिएगा, ये हर बार पेपर में पूछा जाता है और आपके लिए जानकारी के लिए भी बहुत अच्छा है। पूछा जाता है किस फल की क्रोमोसोम संख्या सबसे अधिक होती है, मतलब कि two N equal to three hundred eight होती है। तो आपको बता दूं मलबरी की क्या होती है, सबसे ज़्यादा क्रोमोसोम संख्या होती है।
सो गाइस, आज हमने आपको Horticulture के मोस्ट इंपॉर्टेंट Question करा दिए हैं और बाकी डेली बेसिस पे हम कराते रहते हैं। अगर आपको और भी ज़्यादा वीडियो चाहिए Horticulture, एग्रोनॉमी, सॉइल साइंस और एग्रीकल्चर के सारे पार्ट्स की वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल पे विजिट करें HiFiEducator, और वहाँ पे प्लेलिस्ट में जाकर आप वहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर के सारे वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए गाइस, फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और लाइक्स कर लें। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो प्लीज़ शेयर भी कर दें। धन्यवाद।